हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका studyhacks चैनल पे। जैसा कि आपको पता है कि अभी हमारी vocab की सीरीज चल रही है, जिसमें अभी तक 18 एपिसोड कंप्लीट हो सकते हैं। तो आप यूँ कह सकते हो कि हमने 18 क्लासेज कर रखी है, आज हमारा नाइनटीन एपिसोड है। इसमें हम बात करते हैं vocab की एकदम बेसिक लेवल से, जिन्हें अगर कुछ नहीं भी आता होगा वो भी सीख सकते हैं vocab, ठीक है। और ये क्लास होती है डेली आपकी 5 पी एम पे, मंडे टू फ्राइडे, ठीक है। और इसमें हम नया करते क्या है, इसमें हम नया करते हैं Mnemonics का यूज करते हैं। Mnemonics आप बहुत जगह देखे भी होंगे, यूज करते हो। इसमें और भी कुछ हम नया करते हैं कि इसमें हम पिक्चर टेक्निक यूज करते हैं। जिनके Mnemonics नहीं बन पाते उनको पिक्चर या फिर स्टोरी के माध्यम से उनको हम लर्न करने की कोशिश करते हैं, ताकि exam में जब जाएँ तो हमें वो चीज़ें याद रहें। और इसमें एक्स्ट्रा और भी चीज़ें होती है कि मैं पी वाई क्यू भी करवाता हूँ, लेटेस्ट जो exam ओवर हुए हैं उसके पी वाई क्यू करवाता हूँ, और इसमें इंपॉर्टेंट रूल्स भी डिस्कस कर देता हूँ english का। तो ये कंप्लीट पैकेज है english क्लास के लिए, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का अपना क्लास बिना देरी के, ठीक है। तो जैसा कि आपको पता है कि हमारे क्लास के एंड में एक होमवर्क होता है जिसको आंसर करने पड़ते हैं, ठीक है। तो इस कल के होमवर्क का आंसर दिया मधुलिका पाटिल ने, इसने बिल्कुल सही आंसर दिया। और दूसरे व्यक्ति जिसने उन्होंने आंसर दिया वो है सात स्वाति, ठीक है। इसने भी एकदम करेक्ट आंसर दिया है, ठीक है। और मैं इसको अभी डिस्कस नहीं कर रहा क्योंकि मैंने इसको इंक्लूड किया है। जैसा कि आपको पता है कि मैं अगले दिन इंक्लूड कर लेता हूँ ताकि चीज़ें डिस्कस हो जाए आसानी से, ठीक है। चलिए नेक्स्ट स्टार्ट करते हैं अपना क्लास। तो आज का जो फर्स्ट वर्ड है हमारा vocab का वो है ऑरा। ऑरा मतलब क्या होता है? प्रभाव मंडल, ठीक है। किसी का ऑरा होना, प्रभाव पड़ना, ठीक है। एटमॉस्फेयर, फीलिंग्स, वाइब्स, हेलो, ये सब क्या है? ये सब इसके सिनोनिम्स हैं, ठीक है। ये सब इसके सिनोनिम्स हैं, ठीक है। आप देख पा रहे होंगे इसका ऑरा, तो आप ऐसे देख, ऐसे याद कर सकते हो ऑरा। अगर आपके क्लास में कोई लड़की आ जाए या हैंडसम लड़का आ जाए तो क्या होता है, सब लोग उसको ही देखने लगते हैं, क्योंकि उसका एक ऑरा, उसका प्रभाव मंडल पड़ जाता है, ठीक है। उसकी खूबसूरती का, उसके हैंडसमनेस का एक प्रभाव होता है जिसको आप रोक नहीं सकते, जिसको देखते हो, ठीक है। अगर आपके अगल बगल में मान लो ईश्वर आ गए, गॉड आ गए, तो आप क्या करोगे, आपके ऊपर एक ऑरा प्रभाव पड़ेगा ताकि आप उस एटमॉस्फेयर में एक वाइब आएगी तो आप उधर ही देखोगे, ठीक है। तो ऐसा आप याद रखना, ऑरा, ऑरा से याद रखना, आपको याद हो जाएंगी चीजें, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है ऑस्पिशियस, मतलब क्या होता है? शुभ, फेवरेबल, ऑप्टिमिस्टिक, ये सब इसके क्या है? सिनोनिम्स है। आप इस फिगर को देखो तो आपको चीजें याद हो जाएंगी आसानी से। ऑस्पिशियस मतलब क्या है? बहुत ही प्रीसियस, ऑस्पिशियस, ठीक है। पीसियस आप रख लो, बहुत ही प्रीसियस है। और क्या है ऑस्पिशियस, ठीक है। तो आप यहाँ देख लो, अभी सावन आ रहा है, तो सावन जो है हमारे लिए बहुत ही शुभ माना जाता है, ठीक है। तो ऑस्पिशियस मतलब होता है शुभ, और इसका Antonyms होता है इनऑस्पिशियस, मतलब क्या होता है? अशुभ, ठीक है। शुभ का उल्टा होता है अशुभ।
ठीक है। असुरों पे विजय पाए, नवरात्रा ले लो तो बहुत ही हमारे लिए शुभ माना जाता है, ठीक है। तो ऑस्पिशियस ऐसे कर सकते हो, ठीक है। पीसीएस आप प्रीसियस ले सकते हो, कोई भी चीज़ हमारे लिए प्रीसियस होगी वो चीज़ शुभ ही होगी, ठीक है। बहुत ही हमारे लिए प्रीसियस है, मूल्यवान है, क्योंकि वो शुभ है हमारे लिए। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है ऑस्टेरे। ऑस्ट्रे मतलब होता है सख्त, ठीक है। आप इसको बोल सकते हो very simple, strict on himself, severe, strict, self denying, self abnegating, ये सब होते हैं इसके सिनोनिम्स, ठीक है। अब बात कर ले Antonyms की तो होगा ऑर्नेट। ऑर्नेट मतलब क्या होता है? स्वरूप, जैसा है मतलब वैसा ही, जेनाइल, फ्रेंडली, ठीक है, ये सब इसके Antonyms हैं। तो आप इसको याद कैसे रखोगे? ऑस्ट्रे, ठीक है। तो आप ये देखो यहाँ पे, ये है सख्त, ऑस्ट्रे से आप रखो ट्री, ठीक है, ट्रे से याद रख लो आप ट्री, इसके Mnemonics बन जाएंगे ट्री। तो ट्री क्या होता है? सख्त होता है, बहुत ही सख्त होता है खुद में ही, बहुत ही आप बोल सकते हो कि स्ट्रिक्ट होता है, ठीक है। तो आप ऑस्ट्रे से ट्री याद रखना। अब इस बंदे को देख लो, याद रखो, ये बियर का बहुत ही बड़ा, क्या बोलते हैं आप इसको, बियर पीने के लिए बहुत ही तत्पर रहता है, तो इसके लिए ये सख्त है, ठीक है, कि चीजें बदलेगी नहीं, उससे कुछ चाहिए नहीं चाहिए, उसे बियर जरूर चाहिए होगी, ठीक है, इसे लत लगा हुआ है गंदा वाला, ठीक है। तो ऐसा आप याद रख सकते हो चीजों को। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है ऑटोक्रेटिक। ऑटोक्रेटिक मतलब क्या होता है? निरंकुश, जिस पे कोई अंकुश ना लगा सके, ठीक है, अपने आप चलता रहे, जिसको आप कंट्रोल नहीं कर सकते हो, ठीक है, वही होती है ऑटोक्रेटिक। इसको बोल सकते हैं डिक्टोरियल, ट्रायनिकल, ऑपरेसिव, ठीक है, ऑपरेसिव, ये सब इसके क्या हो जाएंगे? Synonyms हो जाएंगे। अगर बात कर ले Antonyms की तो वो हो जाएगा डिपेंडेंट। डिपेंडेंट मतलब क्या होता है? आश्रित, सबऑर्डिनेट, ठीक है। आप यहाँ देख पा रहे हो इस ये रिमोट से चला रहा है, ऑटोमेटिक। आजकल बहुत चीजें ऑटोमेटिक चलती है जिस पर आपका कंट्रोल नहीं होता, ठीक है। जैसे कि बात कर लो आप, आपका हार्ट, ठीक है, आप हार्ट को रोक नहीं सकते, वो ऑटोमेटिक ही चलता है, ठीक है। तो ऑटोक्रेटिक, ठीक है, ऑटो था वो अपने आप क्रैक था, ठीक है, अपने आप चलने लगा, ठीक है। ऑटो में जाते हो ना तो ऑटो क्रैटिक से ले लो क्रैक, ऑटो चलाने वाला क्रैक था, ठीक है, वो एकदम सनकी था ऑटो चलाने वाला, रोक ही नहीं रहा था कहीं पे, लगातार चला रहा था, अपने मन का कर रहा था, डिक्टेटोरियल हो जाएगा, ठीक है, डिक्टेटर की तरह काम कर रहा था। तो ऐसे आप याद कर सकते हो। चलिए नेक्स्ट की बात करें। नेक्स्ट है एवराइस। एवराइस मतलब होता है लोभ, ग्रीड, ठीक है, क्यूपिडिटी, मटेरियलिज्म, ये सब इसके क्या है? Synonyms है। अगर हम बात करें Antonyms की तो हो जाए जेनरोसिटी मतलब उदारता। अब देखो इसी में छुपा है राइस, ठीक है, एवराइस, मेरे पास एवरेज से ज्यादा राइस है, ठीक है। कोई भी चाहता है कि मेरे पास जितना एवरेज होना चाहिए, एवरेज से ज्यादा राइस की चाहत है, मतलब क्या है, मेरे अंदर ग्रीड है, लोभ है, ठीक है। आप देख सकते हैं इसको यहाँ पे राइस किंग बोल रहा है खुद को।
इस गरीब को कुछ नहीं दे रहा है लेकिन एवरेज से ज़्यादा इसके पास है चीज़ें, तो एवराइस, ठीक है। एवराइस, मेरे पास राइस बहुत ज़्यादा एवरेज से मतलब लोभ है, ठीक है, और भी ज़्यादा चाहिए मुझे, ठीक है। इस बंदे को देख लो कैसे पूरा पैसे खा रहा है, पूरा मुंह बड़ा सा करके पैसे खा रहा है, तो ये क्या है, लोभ है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट हमारा वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन का सेशन आ गया, जिसमें हम बात करेंगे आज। पहला वन वर्ड है हमारा आज का, वह है एक्वेटिक। एक्वेटिक मतलब होता है जलीय, ठीक है, ग्रोइंग और लिविंग इन और नियर वाटर, ठीक है। ऐसा जीव जंतु या कोई भी प्लांट हो जो कि जल में रहता हो, पानी में रहता हो या पानी के पास रहता हो, उसे ही हम एक्वेटिक कहते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है एरेबल, ठीक है। एरेबल मतलब होता है कृषि योग्य, सुटेबल फॉर ग्रोइंग क्रॉप्स, ठीक है। आप क्या थे, एबल थे, क्या करने के एबल थे, आप अपने अनाज उपजाने के एबल थे, ठीक है। आप एबल थे अनाज उपजाने के लिए बहुत सारा, मतलब कि आपकी जो भूमि है वो क्या है, कृषि योग्य है। अगर आप एबल है ग्रो करने के लिए क्रॉप्स, तो किस पे ग्रो क्रॉप्स करोगे, जब सुटेबल होगा ग्रोइंग क्रॉप्स के लिए जगह तो उसी पे करोगे, ठीक है। एरे मतलब होता है प्लग, ठीक है, एक ग्रीक, ग्रीक मैं बोल रहा हूँ, लैटिन वर्ड है, ठीक है। एरे एक लैटिन वर्ड है जिसका मतलब होता है प्लग, मतलब जोतना, ठीक है, खेत जोतते हैं ना वही होता है। सिनोनिम्स हो जाएगा इसका फर्टाइल। नेक्स्ट है हमारा आर्बिट्रेटर। आर्बिट्रेटर मतलब होता है पंच, ठीक है, जो हमारी ऐसा व्यक्ति की जो हमारा डिस्प्यूट को क्या करे, सेटल करे, ठीक है। A person who is chosen to settle dispute और disagreement, a person appointed by two party to resolve a dispute, ठीक है। दो पार्टीज थी, दोनों ने एक पंच रखा या बोल सकता है ऐसे व्यक्ति को रखा जिस जो हमारा डिस्प्यूट जो भी था, हमारा डिसएग्रीमेंट था, उसको सॉल्व कर सके, ठीक है। तो इसमें आप देख सकते हो आर्बिट्रेटर, ठीक है, ट्रेटर से ले लो, मतलब क्या होता है कि आप बोलो कि तुम गद्दार हो, तुम गद्दार हो, तो लेकिन डिस्कस नहीं कर पा रहे दो व्यक्ति, तो क्या करेंगे, एक तीसरे व्यक्ति को इंक्लूड करेंगे कि कौन गद्दार है ये डिसाइड करने के लिए, ठीक है। तो हम अपनी डिस्प्यूट को सॉल्व करने के लिए एक और बंदे को हायर करेंगे, ठीक है, तो वही होगा आर्बिट्रेटर, ठीक है, पंच बोलते हैं जिसको गांव में, ठीक है। आपको कोई झगड़ा हो तो उसको आप बोल सकते हो मीडिएटर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। देख पा रहे होंगे यहाँ पे इन दोनों का सुलह करवा रहा है एक बंदा, तो इसी को बोलेंगे आर्बिट्रेटर, ठीक है। आप फिगर देखो, आपको चीजें याद हो जाएंगी, ठीक है। आप इसको कोशिश करो कि अपने लैंग्वेज में बनाने की। ट्रेटर मतलब गद्दार, तुम गद्दार, तुम गद्दार, अभी मीम्स भी चला था गद्दारी करोगे, आगे मैं नहीं बोल सकता, ठीक है। तो ऐसा आप याद रखना, ट्रेटर गद्दारी, जब गद्दारी हो गई दो दोस्तों में तो तीसरा ही आएगा, कोई पंच होगा जो आपका डिस्प्यूट सॉल्व करेगा, मीडिएटर होगा, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है आर्कियोलॉजिस्ट। आर्कियोलॉजिस्ट मतलब होता है पुरातत्व विज्ञानी, ठीक है। One who study human antiquities, ठीक है, ऐसा व्यक्ति जो पुरानी चीजों को, अवशेषों को खोदता हो, ह्यूमन का हो या फिर एनिमल्स का हो, उसी को बोलते हैं आर्कियोलॉजिस्ट, ठीक है।
ठीक है, ये सब आपको पता होगा, ये सब इजी वर्ड है, हम लोग बचपन से इन सबको सुनते आ रहे हैं, यूज करते आ रहे हैं, तो इनमें कठिनाइयाँ नहीं होंगी आपको, ठीक है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं। और, और वही है आर्कियोलॉजी मतलब होता है साइंस, द साइंस या the studies of human history and pre history through excavation of site, ठीक है। खोद के जगह खोद के जब हम ह्यूमन हिस्ट्री के बारे में, प्री हिस्ट्री के बारे में स्टडी करते हैं, उसको ही बोलते हैं आर्कियोलॉजी, ठीक है। लॉजी मतलब होता है स्टडी, लॉजी रूट वर्ड है स्टडी के लिए, ठीक है। तो आप चीज़ें याद रखेंगे क्योंकि ये बहुत ही ईजी वर्ड्स है और रेगुलर यूज होती है डे टू डे लाइफ में। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट हमारा ईडियम एंड फ्रेज का सेशन आ गया और कल जो मैंने होमवर्क दिया था वो यही ईडियम था, दिया था स्टफ्ड शर्ट, ठीक है, मतलब आडंबरपूर्ण, ठीक है, पॉम्पस पर्सन, एकदम जिसके पास बहुत सारे बात हो, एकदम बहुत बोलता हो, पॉम्पस हो, ठीक है। चलिए आप याद रखेंगे स्टफ्ड है शर्ट, शर्ट पूरा भरा हुआ है, किससे? तो बातों से, वो पॉम्पस है पर्सन, ठीक है, आडंबरपूर्ण है, ठीक है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है अ स्टम्बलिंग ब्लॉक, मतलब सफलता में बाधा, एन ऑब्स्टेकल टू प्रोग्रेस। जैसा आप देख पा रहे हो इमेज में सारे ब्लॉक अच्छे से लगे हुए हैं, एक ब्लॉक बीच में खराब हो गया है, ठीक है। तो यह क्या करेगा, जब आप इस पे चलने की कोशिश करोगे तो हो सकता है आपको ठेस लगे, यानी कि आपको बाधा देगा, आपके प्रोग्रेस में ऑब्स्टेकल करेगा, या फिर आप कुछ स्लाइड करो यहाँ पे तो यहाँ पे आके अटक जाएगा, ठीक है। तो ये आपके सफलता में बाधा ही लाएगा, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है a thorn in the flesh, मतलब क्या होता है, जी का जंजाल। अगर मान लो कि आप नॉन वेजिटेरियन, आप मीट खा रहे हो, ठीक है, उसमें कांटे चुभ जाए या फिर आपके शरीर में, आपके मांसपेशियों में कांटा चुभ जाए, तो क्या होगा, आपको हमेशा ट्रबल ही करेगा, आपको हमेशा तंग करेगा, परेशान करेगा, ट्रबल देगा, मतलब जी का जंजाल हो जाना। A source of continual annoyance और ट्रबल, ठीक है, ऐसा सोर्स जो आपको हमेशा एनॉय करे या फिर मुसीबत में डाले, ठीक है। होता है अगर आपके पास लिटिल ब्रदर हो या फिर सिस्टर हो, कभी-कभी इतने शैतानी करते हैं कि वो आपके जी के जंजाल बन जाते हैं, ठीक है। तो बोल देते हैं कभी-कभी a thorn in the flesh, ठीक है, बोल सकते हैं my little brother is such a thorn in the flesh, he always create problem for me, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है अ टर्निंग पॉइंट, मतलब नया मोड़, ठीक है। तो कब आता है, अगर आपने अपने गर्लफ्रेंड से या फिर आपके पेरेंट ने जिस भी लड़की से किया, आपने क्या कर ली, शादी कर ली, ठीक है। तो शादी के पहले बातें अलग थी, जब आपने शादी की तो वहाँ से एक नया मोड़ आ जाएगा, ठीक है। जब आप कपल थे तो अलग बात थी, जब आप पति पत्नी बनेंगे तो एक नया मोड़ आ जाएगा, ठीक है। तो anything that brings about change, the time at which an important change start, ठीक है। तो वो वही टाइम है जब आप शादी करोगे तो वही वो टाइम है जहाँ से आपका नया मोड़ आएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। ऐसा आप याद रखना, रिलेट करने के लिए मैं बता रहा हूँ, ठीक है, चीजें। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। अ वेक्स्ड क्वेश्चन, ठीक है, मतलब विवादास्पद प्रश्न, कंट्रोवर्शियल, ऐसा प्रश्न जो आपको हमेशा विवाद में डाले, वही होता है वेक्स्ड क्वेश्चन, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं।
तो जैसा कि अगर आप हमारे क्लास से पहले से जुड़े होंगे तो आपको पता होगा कि हम ऐसे की लेके जाते हैं, फिर एक पेंडोरा बॉक्स होता है उसको ओपन करते हैं तो उसमें से क्या निकलता है, ठीक है। अगर आप रेगुलर कर रहे हो क्लास तो आपको पता होगा कि क्या निकलता है। अगर आप नए हैं तो मैं आपको बता दूं कि जब बॉक्स ओपन होता है तो उसमें से निकलते हैं 100 गोल्डन रूल्स english grammar के for error detection and sentence improvement, ठीक है। तो हम एक बार में 100 रूल डिस्कस नहीं करते हैं, हम डेली अपने क्लास में एक एक रूल डिस्कस करते हैं। तो अभी तक हमारा 18 क्लास हो चुका है, तो हमने 18 इंपॉर्टेंट रूल डिस्कस कर दिए हैं और आज हमारा नाइनटीन्थ रूल होगा, ठीक है। और ये अभी मैं कर रहा हूँ पार्टिसिपल्स और इन्फिनिटिव्स के बारे में, जो भी रूल्स है इनके बारे में, ठीक है। तो ये भी मोस्ट प्रोबेबली एक दो क्लासेज में एंड हो जाएंगे, फिर नए टॉपिक्स का होगा, जो भी इंपॉर्टेंट रूल्स है मैं वो डिस्कस करूंगा। तो रूल क्या कर रहा है, फॉर कंप्लीटेड एक्शन, जो एक्शन हो चुका है तो उसमें क्या लगता है, हैविंग प्लस वी थ्री का यूज करते हैं एक्टिव वॉइस में, अगर, ठीक है। Whereas having plus been plus V three भी होता है या फिर बीइंग प्लस वी थ्री का यूज करते हैं पैसिव वॉइस में, ठीक है। After should not be use in such sentence, तो ऐसे सेंटेंस जो कंप्लीट हो चुकी है उसमें आफ्टर का इस्तेमाल नहीं करना है। अगर आफ्टर कहीं पे भी इस्तेमाल करते हैं तो गलत है। फिर हैविंग होगा तो हम उसके साथ वी थ्री का यूज करेंगे, या फिर हैविंग बीन होगा पैसिव में, ठीक है, तो उसके साथ वी थ्री या बीइंग के साथ वी थ्री का यूज करेंगे। तो आप चीज को याद रखना, ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। एग्जाम्पल देख लो आप, तो after the leader having been killed the followers ran away, ठीक है। तो आप देख पा रहे हो यहाँ पे हैविंग बीन किल्ड लिखा है, ठीक है, हैविंग भी लिखा है, बीन भी लिखा और वी थ्री भी आ रहा है, तो आफ्टर यहाँ पे गलत है, आफ्टर नहीं होगा, तो करेक्ट क्या हो जाएगा, the leader having been killed the followers ran away, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। तो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आंसर का सेशन आ गया। आज हम बात करेंगे सिक्स दिसंबर के शिफ्ट थ्री, ठीक है। हमने पहले के इसके सारे शिफ्ट के डिस्कस कर रखे हैं, ठीक है। तो आपको मिलेंगे दस सेकंड, आपको सवाल का आंसर करना पड़ेगा, ठीक है। तो आपको बताना है अंडरलाइन वर्ड का मीनिंग, मतलब सिनोनिम्स बनाना है कॉन्स्पायर का। चार ऑप्शन है, इनैक्ट, असिस्ट, मॉडरेट, प्लॉट। चलिए फटाफट बताइएगा, आई होप आप लोग आंसर कर पा रहे होंगे और तेजी में कीजिएगा आंसर, ठीक है। तो चलिए इसी के साथ आपका टाइम अप हो गया, तो मैं इसका राइट आंसर बता दूं। इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा प्लॉट, ठीक है। कॉन्स्पायर मतलब क्या होता है, प्लॉट। अब बोल सकते हो कॉन्स्पायर मतलब साजिश करना, ठीक है। चलिए इनैक्ट मतलब क्या होता है, अभिनय करना, ठीक है। तो आप इसको बोल सकते हो एक्ट, परफॉर्म, और एक इनैक्ट मतलब होता है कानून का रूप बनाना, ठीक है, ठीक है, वो भी आप याद रखना, कानून का रूप बनाना। असिस्ट मतलब क्या होता है, सहायता, हेल्प, ठीक है, बोल सकते हो हेल्प बोल सकते हो, ज्वाइन बोल सकते हो, गिव हैंड बोल सकते हो, ये सब इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे, ठीक है। गिव हैंड, ये सब क्या है, असिस्ट के सिनोनिम्स है। मॉडरेट आपको पता ही है, नरम, ठीक है, सॉफ्ट, ब्लैंड, ये सब होते हैं इसके सिनोनिम्स। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपको ईडियम का मतलब बताना है, ठीक है। बहुत ही बड़ा है इसके ऑप्शंस, इस पे मत जाओ आप, लेकिन इजी ईडियम है, ठीक है। A rolling stone gathers no moss, ठीक है। अगर कोई स्टोन रोल करता होगा तो वो कोई भी मॉस नहीं लेगा। मॉस बोल सकते हो अपने साथ कुछ भी मट्टी हो या फिर आप स्टोन को रोल कर दो बर्फ पे, तो वो कुछ अपने साथ नहीं ले जाएगा, रोल करता रहेगा। तो इसके ईडियम का जो सही आंसर है वो है पहला, ठीक है, वन है। A person who does not settle in one place for long time does not gain wealth, name और फेम। सही बात है, अगर आप एक जगह पे नहीं टिकोगे, एक कार्य पे नहीं टिकोगे, तो आपका ना नाम होगा, ना आप कुछ वेल्थ कमाओगे, ना फेम होगा, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको वन वर्ड बताना है ग्रुप ऑफ वर्ड के लिए। An eccentric manner of living, ठीक है। चार ऑप्शन, मिस एंथ्रोप, गॉर्मेट, न्यूमिस्मेटिक और बोहेमियन, ठीक है। बहुत ही ईजी है, बहुत बार आ चुका है, तो आई होप आप लोगों ने अभी तक आंसर कर दिया होगा। इसका होगा बोहेमियन, ठीक है। इसेंट्रिक रहता है, उसको कोई फर्क ही नहीं पड़ता है क्या चल रहा है, कोई भी रिलीजियस क्या कल्चर है बाहर का, क्या मैनर, उससे किसी उसको कोई फर्क नहीं पड़ता, बोहेमियन, ठीक है। अपने में मस्त रहने वाला बंदा होता है। मिस एंथ्रोप आपको पता है, a person who hates mankind, ठीक है। गवर्नमेंट हो आपको पता है पेटू होता है, जो कि ए पर्सन हु इंजॉय, आप बोल सकते हो पेटू बोल सकते हो या फिर भोजन प्रेमी बोल सकते हो, a person who enjoy foods and knows lot about food, ठीक है। न्यूमिस्मेटिक्स आपको पता ही है, ठीक है। आप इसको कमेंट में बताना, ठीक है। ये मैं आपको होमवर्क एक दे देता हूँ क्वेश्चन कि आप इसको कमेंट में बताना कि इसका क्या है मतलब, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको एंटोनिम्स बताना है परसुएड का, ठीक है। चार ऑप्शन है आपके पास, क्लेड, इन्फ्लुएंस, प्रोपागेंडाइज और डिस्करेज। चलिए बहुत बहुत ही इजी है और बहुत बार पूछा जा चुका है, तो आप लोग आई होप कि आंसर कर दिए होंगे। तो इसी के साथ आपका टाइम अप हो चुका है, ठीक है। तो मैं आपको बता दूं कि इसका जो सही एंटोनिम्स होगा परसुएड का वो क्या होगा, तो वो होगा डिस्करेज करना, ठीक है। परसुएड मतलब क्या होता है, मनाना, ठीक है। आप इसको बोल सकते हो मनाना, कोएक्स, उकसाना भी बोल सकते हो आप, ठीक है, कोएक्स, ठीक है। और बात करें क्लेड, क्लेड होता है क्या है, a branch that include a single common ancestor, ऐसा ब्रांच जो कि सबके एक पूर्वज हो, ऐसा ब्रांच कहीं पे निकलता हो जिनके एक कॉमन पूर्वज हो, ये बायोलॉजिकल वर्ड है, ठीक है, क्लेड। इन्फ्लुएंस आपको पता है प्रभाव डालना। प्रोपे प्रोपेगेंडाइज का मतलब क्या होगा, तो मतलब होता है फैलाना, प्रोपेगेंडाइज मतलब होता है फैलाना, आप इसको बोल सकते हो एक्सपेंड, ठीक है, एक्सपेंड बोलोगे और क्या बोलोगे, गिव आउट, गिव आउट। और एक और वर्ड मुझे याद आ रहा है, हॉर्स आउट। आई होप आप लोगों ने सुना होगा, अगर नहीं सुना होगा तो आप सुन लो कि इसका मतलब होता है हॉर्स आउट मतलब भी होता है एक्सपेंड, ठीक है। ऐसा आप याद रखो कि पहले के जमाने में होता अश्वमेघ यज्ञ होता तो जहाँ तक घोड़ा जाता था वहां तक उनका राज एक्सपेंड हो जाता था, ठीक है, तो हॉर्स आउट, ठीक है। डिस्करेज आपको पता ही है, हिम्मत तोड़ना, डोंट, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट आपको वन वर्ड बताना है इस ग्रुप ऑफ वर्ड के लिए। The property left to someone by a will, ठीक है। चार option, lexical, legend, ledger, legacy. बहुत ईजी है, आई होप आप लोगों ने दो से तीन सेकंड में आंसर कर दिया होगा, ठीक है। इसी तरह टाइम अप हो गया, तो मैं बता दूं इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा लीगेसी, ठीक है। आपके विल जो छोड़ा जाता है आपके लिए उसको बोलते हैं लीगेसी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट आपको एंटोनिम्स बताना है आइडेंटिफाई का। बहुत ईजी वर्ड है, आप इसको हेल्प ले सकते हैं इस सेंटेंस का। चार ऑप्शन है, एनोनोमस, क्लासीफाई, स्पॉट, ओवरलुक। आप, मैंने बहुत सारे वर्ड इसमें से डिस्कस कर रखे हैं, तो आप इसको एलिमिनेशन से भी कर सकते थे, ठीक है। तो इसी के साथ टाइम अप हो गया। आइडेंटिफाई मतलब क्या होता है, पहचान, ठीक है, पहचान करना, रिकॉग्नाइज, नो, ये सब है इसके सिनोनिम। तो क्या हो जाएगा, इसके जो एंटोनिम्स पूछा है तो वो हो जाएगा ओवरलुक, ठीक है। तो ओवरलुक मतलब होता है क्या, ओवरलुक मतलब अगर हम बात कर ले तो अनदेखा करना होता है, ठीक है। ओवरसी बोलते हैं इसको, ओवरसी भी बोल सकते हैं, ओवरसी अनदेखा करना, ठीक है। एक और वर्ड था, क्या था, कॉनाइव, कॉनाइव भी होता है, ठीक है। और बात कर ले एनोनोमस, आपको पता है गुमनाम, इसके बारे में मैंने डिस्कस कर रखा है प्रीवियस क्लास में। अगर आप नए हो तो प्रीवियस क्लास जरूर देखो, ताकि आपको बहुत सारे वर्ड ऐसे याद हो जाएंगे, क्योंकि मैंने बहुत सारे वर्ड डिस्कस कर लिए। 19 क्लास है, डेली 5 करता हूँ तो 95 हो चुके हैं, और एक वर्ड के बहुत सारे सिनोनिम्स होते हैं, क्वेश्चन आंसर कराता हूँ, उसके सिनोनिम्स बताता हूँ, तो लगभग हमने 300-400 वर्ड से ज़्यादा ही लर्न कर लिए हैं। तो आप प्रीवियस क्लास भी देखो, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। क्लासीफाई मतलब क्या होता है, आप बोल सकते हो क्लासीफाई मतलब इसका श्रेणीबद्ध करना, ठीक है। इसको बोल सकते हो कैटेगराइज, ठीक है। स्पॉट मतलब धब्बा होता है, धब्बा, ब्लर, ठीक है, बोल सकते हो आप, ब्लॉट बोल सकते हो, स्मीर बोल सकते हो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। तो नेक्स्ट आपको एंटोनिम्स बताएं इंट्रिंसिक का, ठीक है, बहुत ईजी है, इनहेरेंट, एलिमेंटल, इंट्रोजेक्टेड, एक्सट्रिंसिक। अगर आपने केमिस्ट्री पढ़ा होगा तो वहां भी पढ़ा होगा इंट्रिंसिक, और एक और होता है सेमीकंडक्टर, ठीक है। तो इंट्रिंसिक का जो अपोजिट होगा, एंटोनिम्स होगा, वो एक्सट्रिंसिक। आपने पढ़ा होगा सेमीकंडक्टर में इंट्रिंसिक और एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर। आप कॉम्पिटिटिव exam की तैयारी करते हो तो केमिस्ट्री में पढ़ा होगा, या फिर आपने ट्वेल्थ में पढ़ा होगा पक्का, ट्वेल्थ के बुक में है केमिस्ट्री में ये semiconductor and device last lesson है शायद, ठीक है, कम्युनिकेशन से पहले का है, तो आपने पढ़ा होगा, पक्का पढ़ा होगा इसको।
चलिए तो मैं बता दूं इंट्रिंसिक का मतलब होता है आंतरिक, इंटरनल, ठीक है। तो एक्सट्रिंसिक का क्या होगा, एक्सटर्नल, ठीक है। और आउटडोर बोल सकते हो, एक्सटर्नल, आउटडोर, आउटसाइड बोल ही सकते हो, इंटरनल है, ठीक है। इनहेरेंट मतलब क्या होता है, आपका जन्मजात, कोई भी चीज इनहेरेंट हो, जन्मजात हो, इनबॉर्न, ठीक है। जब आप जन्म लिए तभी से वो क्वालिटी है, आप बोल सकते हो इनेट बोल सकते हो, इनेट भी होता है, इनेट नहीं इनेट होता है, ठीक है, इसको आप सही कर लो, इनेट होता है। एलिमेंटल मतलब क्या होता है, मौलिक, एलिमेंटल, फंडामेंटल, ठीक है, ये सब सिनोनिम्स है, फंडामेंटल। और फंडामेंटल को क्या बोल सकते हो, बेसिक, ठीक है, ये सब इसके सिनोनिम है। इंट्रोजेक्टेड क्या होता है, ठीक है, इंट्रोजेक्टेड होता है कि ऐसा कंडीशन कि कोई पर्सन जो हो सो अपने मत में नहीं हो, लेकिन कोई भी आइडिया को हो, किसी का आवाज हो, उसको फॉलो कर लेता है, ठीक है। मतलब आप ऐसा समझो कि वो अपने मत में नहीं है, अपने मत से भंग है, लेकिन कोई आइडिया उसको लगा, अंधविश्वास की तरह, अंधविश्वासी की तरह फॉलो करता है, उसी को बोलते हो इंट्रोजेक्टेड, ठीक है। ये वर्ड न्यू होगा, आप लोग, आई होप आप लोगों ने सुना होगा, नहीं भी सुना होगा तो ये वर्ड मेरे लिए भी न्यू था, मैंने भी इसको लर्न किया, मैं ऑनेस्ट हूँ, ठीक है, मुझे भी ये वर्ड फर्स्ट टाइम दिखा है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। तो नेक्स्ट आपको होमवर्क मिलेगा, ईडियम का मतलब बताना अ वाइट एलिफेंट, ठीक है। आपको करने हैं कमेंट 5:30 पीएम से लेके 10 पीएम के बीच में करने हैं, ठीक है, 10 पीएम तक एटलीस्ट, ताकि मैं अगले दिन आपके कमेंट को इंक्लूड कर दूँ। आप लोग कमेंट करते हो, अ, मैं 10 बजे के बाद नहीं ले पाता हूँ, ठीक है, तो आई एम सॉरी, लेकिन आप लोग बहुत अच्छे अच्छे कमेंट करते हो, ठीक हो, ठीक है, और आप लोग आंसर भी करते हो, तो मैं अप्रिसिएट करता हूँ आपके इस एक्ट को, ठीक है। चलिए तो आज के लिए बस इतना ही। आज का क्लास आपको कैसा लगा आप कमेंट में ज़रूर बताएं, अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कर दें और अपने दोस्तों में शेयर कर दें जिनको कि कम समय में क्लासेस चाहिए जो कि एकदम कंप्लीट हो, जिसमें vocab भी डिस्कस हो जाए, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी डिस्कस हो जाए और इंपॉर्टेंट ग्रामर के रूल्स भी डिस्कस हो जाए। तो जिन्हें ऐसे जरूरत होगी क्लासेस की कम टाइम में, तो उन्हें आप शेयर कर देना है, क्योंकि हमारी क्लास आपको पता है कि 25 से 30 मिनट की होती है, हार्डली ये 25 से 26 मिनट में खत्म हो जाती है, ठीक है। चलिए तो आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत।